Good morning friends, welcome to Study with Gyan Prakash. देखिए फ्रेंड्स, एक बड़ी अपडेट है ओमिक्रॉन को लेकर कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने देश विदेश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के प्रसार को देखते हुए प्रधानमंत्री और चुनाव आयुक्त से आगामी विधानसभा चुनाव कुछ समय के लिए टालने का आग्रह किया है। कोर्ट ने कहा कि यूपी विधानसभा चुनाव में लोगों को कोरोना की तीसरी लहर से बचाने के लिए राजनीतिक दलों की भीड़ एकत्रित करने वाली चुनावी रैलियों पर रोक लगाई जाए, क्योंकि जान है तो जहान है। इसके साथ ही अदालत ने यह भी कहा है कि राजनीतिक दलों से चुनाव प्रचार टीवी और समाचार पत्रों के माध्यम से करने को कहा जाए। यह बात न्यायमूर्ति शेखर कुमार यादव ने गैंगस्टर एक्ट के एक आरोपी की जमानत अर्जी मंजूर करते हुए अपने आदेश में कही है। कोर्ट ने कहा कि आज इस न्यायालय के समक्ष लगभग 400 मुकदमे सूचीबद्ध हैं। न्यायालय के समक्ष नित्य ही मुकदमे सूचीबद्ध होते हैं और बड़ी संख्या में अधिवक्ता उपस्थित होते हैं। उनके बीच किसी भी प्रकार की सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती है। अधिवक्ता आपस में सटकर खड़े होते हैं, जबकि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीज बढ़ते जा रहे हैं और शीघ्र ही तीसरी लहर आने की आशंका है। कोर्ट ने कहा कि महामारी को देखते हुए चीन, नीदरलैंड, आयरलैंड, जर्मनी, स्कॉटलैंड जैसे देशों ने पूर्ण या आंशिक लॉकडाउन लगा दिया है। ऐसी स्थिति में हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल से आग्रह है कि वह यहाँ इस विकट स्थिति से निपटने के लिए नियम बनाएं। कोर्ट ने कहा कि दैनिक समाचार पत्र एवं दूरदर्शन में ऐसी भयावह स्थिति दिखाई जा रही है। कोरोना की दूसरी लहर में हमने देखा कि लाखों की संख्या में लोग कोरोना से संक्रमित हुए, बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु हुई। ग्राम पंचायत चुनाव एवं बंगाल विधानसभा के चुनाव ने लोगों को काफ़ी संक्रमित किया, जिससे लोग मौत के मुंह में गए। आज उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का जो चुनाव है वो निकट है। सभी राजनीतिक दल रैली, सभाएं आदि करके लाखों की भीड़ जुटा रहे हैं। इन रैलियों और सभाओं में किसी भी प्रकार से कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना संभव नहीं है। कोर्ट ने कहा कि इसे समय रहते नहीं रोका गया तो परिणाम दूसरी लहर से कहीं अधिक भयावह होगा। ऐसी स्थिति में चुनाव आयुक्त से न्यायालय का अनुरोध है कि संभव हो सके तो फरवरी में होने वाले चुनाव को एक दो माह के लिए टाल दें। कोर्ट ने कहा कि प्रधानमंत्री ने कोरोना मुफ्त टीकाकरण का जो अभियान चलाया है वह प्रशंसनीय है। कोर्ट ने अपने आदेश के प्रति रजिस्ट्रार जनरल, चुनाव आयुक्त और केंद्र सरकार को प्रेषित करने का निर्देश भी दिया है। तो दोस्तों, यहाँ पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना संक्रमण के प्रसार को देखते हुए क्रिसमस और नए साल के जश्न के मद्देनजर प्रदेश में सख्ती बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। सीएम योगी ने कहा कि क्रिसमस और नए साल के जश्न में आयोजित होने वाली पार्टियों में कोविड प्रोटोकॉल, सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क अनिवार्य रहेगा।
नए वेरिएंट का प्रसार रोकने के लिए राज्य तत्काल कदम उठाएँ प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को उच्च स्तरीय बैठक कर महामारी की स्थिति की समीक्षा की है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार स्वास्थ्य मंत्रालय ने प्रधानमंत्री को बताया कि राज्यों को क्या सलाह दी गई है। प्रधानमंत्री ने प्रसार रोकने के लिए तत्काल कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। तो संक्रमण का लगातार खतरा बढ़ता जा रहा है, इसके बावजूद लोग लापरवाही कर रहे हैं। राजनीतिक दलों की रैलियों में आ रहे हैं लाखों लोग, सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पर असंभव है। और ओमिक्रॉन के मामले में 200 होने में 19 दिन लगे, जबकि मूल कोरोना वायरस को 60 दिन लगे थे। तो ओमिक्रॉन के फैलने की दर मूल वायरस के मुकाबले 318 फीसदी ज़्यादा है। रोज औसतन दस दशमलव पाँच लोग संक्रमित हो रहे हैं। तो इसी के मद्देनज़र हाई कोर्ट का आग्रह कि चुनाव टाले जाएं। और फ्रेंड्स, अगली खबर है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी से संबंधित एक विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के अंतर्गत lecturer electrical engineering, lecturer civil engineering, lecturer mechanical engineering, workshop superintendent, lecturer civics और state educational research and training council UP में लेक्चरर फिजिकल एजुकेशन के लिए यहाँ पर प्राप्तांक और कट ऑफ को आयोग की website U P P S C dot U P dot N I C dot in पर 24 दिसंबर से 31 दिसंबर तक उपलब्ध कराया गया है। अभ्यर्थी अपने अनुक्रमांक और डेट ऑफ बर्थ को डालकर प्राप्तांक और कट ऑफ देख सकते हैं। इस संबंध में यह भी सूचित किया जाता है कि उक्त सीधी भर्तियों के परिणाम के संबंध में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं होगा और न ही उस पर विचार किया जाएगा। अगली खबर फ्रेंड्स की शिक्षक भर्ती का संशोधित रिजल्ट तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा की संशोधित उत्तर कुंजी जारी करने की मांग को लेकर दूसरे गुरुवार को भी सैकड़ों अभ्यर्थी डटे रहे। प्रदर्शन के दौरान अभ्यर्थी नारेबाजी करते रहे। अभ्यर्थियों ने कहा कि जब अब आश्वासन नहीं, संशोधित परिणाम जारी करने के बाद ही वो हटेंगे। दोपहर में सचिव और अन्य अधिकारियों ने प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों से बात की और आश्वासन दिया कि शुक्रवार को मीटिंग है, पूरी उम्मीद है कि इस पर निर्णय लिया जाएगा। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की उत्तर कुंजी में एक प्रश्न का उत्तर गलत था। एक नंबर से चयन से वंचित रह गए अभ्यर्थियों को अभ्यर्थी जो थे इस मामले को लेकर कोर्ट में गए थे। कोर्ट के आदेश के तीन माह बाद भी संशोधित परिणाम जारी नहीं हुआ, तो अब अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं कि उनको एक अंक देकर फिर अगर वो मेरिट में आते हैं तो उनको नियुक्ति प्रदान की जाए। मामला उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से जुड़ा हुआ है। अगली खबर है भर्तियों में धांधली के कई मामले पर कार्रवाई एक भी नहीं।
तो भर्तियों में भ्रष्टाचार के कई मामले सामने आए, लेकिन ज़्यादातर मामलों में कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। प्रतियोगी छात्रों में इससे नाराज़गी है और उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर दोषियों पर कार्रवाई की मांग की है। प्रतियोगियों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए हैं। सीबीआई उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तकरीबन 600 भर्ती परीक्षाओं की जांच कर रही है, जिसके तहत लगभग चालीस हजार पदों पर चयन हुआ। सीबीआई ने पीसीएस 2015, एपीएस 2010 में हुई धांधली के मामले में दो एफआईआर भी दर्ज की, लेकिन दोषी अब भी पकड़ के बाहर हैं। और सीबीआई ने दोषियों पर कार्रवाई के लिए आयोग से अभियोजन स्वीकृति मांगी, लेकिन आयोग में फाइल अभी तक लंबित पड़ी हुई है। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर मांग की है कि वह इस मामले में हस्तक्षेप करें। प्रशांत का आरोप है कि पूर्व की सरकार में आयोग के जिन कर्मचारियों ने भ्रष्टाचार किया उन्हें अब भी बचाया जा रहा है। प्रशांत ने अपने पत्र में लिखा कि पिछली सरकार में भ्रष्टाचार का मुद्दा बनाकर युवाओं को न्याय दिलाने का वादा किया गया था, लेकिन यह वादा कोरा साबित हुआ। टीजीटी पीजीटी 2011, 13, 2016 में तमाम अनियमितताएं सामने आईं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की पूर्व कार्यवाहक अध्यक्ष को पद से हटा दिया गया। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में पेपर आउट के आरोप लगे। पूर्व परीक्षा नियंत्रक को जेल भेज दिया गया, लेकिन इनमें से किसी भी मामले में कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की शिक्षक एवं प्रधानाचार्य भर्ती में भ्रष्टाचार के तमाम आरोप लगे। वर्ष 2013 में गठित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों में भी भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहे। मंडी परिषद भर्ती, सिपाही भर्ती 2013, आबकारी भर्ती 2013, जल निगम भर्ती, दरोगा भर्ती, चकबंदी लेखपाल भर्ती 2015 समेत तमाम भर्तियां भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ी हैं। और फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि यूपीटीटी की परीक्षा अब तेईस जनवरी को होगी और परीक्षा का परिणाम 25 जनवरी को घोषित होगा। प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर केंद्र बनाए जा रहे हैं। इम्तहान में इक्कीस लाख पैंसठ हज़ार से अधिक परीक्षार्थी दोनों पालियों में शामिल होंगे। सचिव ने निर्देश दिए हैं कि वे परीक्षा केंद्रों का निर्धारण तेजी से कराएं और परीक्षार्थियों की संख्या को देखते हुए लगभग ढाई हज़ार केंद्र बनने की उम्मीद है। सत्ताईस दिसंबर तक केंद्रों की सूची एनआईसी को भेजी जाएगी। बारह जनवरी को प्रश्नपत्र वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगे और बीस जनवरी तक प्रश्नपत्र व ओएमआर सीट जिला मुख्यालयों पर पहुंचाकर कोषागार में रखवाई जाएगी। बड़ी न्यूज़ यहाँ पर यह है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा रद्द होने के बाद सरकार यूपीटीटी रद्द होने के बाद सभी परीक्षार्थियों को अपने गंतव्य तक पहुँच जाने और पुनर्परीक्षा में शामिल होने के लिए मुफ्त यात्रा करने का ऐलान कर चुकी है। यानी कि आने जाने का जो खर्च होगा वो सरकार वहन करेगी। यह एक वाकई बड़ी न्यूज़ है और इस सुविधा को पाने के लिए परीक्षार्थियों को अपना बस एडमिट कार्ड दिखाना होगा। प्रवेश पत्र दिखाने पर उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की बस में वो फ्री में यात्रा कर पाएंगे।
कस्तूरबा विद्यालयों में पढ़ाने के लिए विषय विशेषज्ञता की जरूरत नहीं है, ऐसा कोर्ट ने कहा है कि कस्तूरबा विद्यालयों में पढ़ाने के लिए अध्यापक के पास किसी विषय की विशेषज्ञता होना अनिवार्य नहीं है। अपर प्राइमरी विद्यालयों में पढ़ाने के लिए एनसीटीई द्वारा निर्धारित योग्यता रखने वाला अध्यापक कस्तूरबा विद्यालयों में पढ़ा सकते हैं। अर्थात कोई अध्यापक जो प्रशिक्षित स्नातक है, टीईटी उत्तीर्ण है, वह कस्तूरबा विद्यालयों में पढ़ाने के लिए अर्ह माना जाएगा। कोर्ट ने विषय विशेषज्ञता के आधार पर अध्यापकों को संगत और असंगत मानकर असंगत पाए गए अध्यापकों का संविदा नवीनीकरण नहीं करने संबंधी सर्कुलर को रद्द कर दिया है। तो यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति जो कि मतलब प्रशिक्षित स्नातक है, बीएड है और टीईटी पास है, तो वो कस्तूरबा विद्यालयों में पढ़ाने के लिए योग्य रहेगा, ऐसा कोर्ट ने कहा है। और कुलदीप सक्सेना और 19 अन्य सहित दर्जनों याचिकाओं पर यह आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र ने दिया है। तो दोस्तों ये थी आज की सारी अपडेट्स। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो न्यूज़ होती है वास्तविक रूप से वही आपको दी जाती है। फैब्रिकेटेड न्यूज़ न्यूज़ जो है ना तो गढ़ी जाती है ना आपको बताई जाती है। और यहाँ पर आप पूर्णतः संतुष्ट हो सकते हैं कि जो भी खबरें आएंगी वो सही रहेंगी। तो आपकी इसी विश्वसनीयता को हम बरकरार रखने का पूरा प्रयास जीवन भर करते रहेंगे। Thank you so much, have a great day. जय हिंद। Please do like and share.